वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको सिग्नल मैसेंजर जो एप्लीकेशन है ये, उस पर मैसेजेस डिलीवर्ड नहीं हो पाते हैं और मैसेज डिलीवरी फील्ड बताते हैं, तो इस इशू को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं अगर आपको इस तरीके से दिखाते हैं तो। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, इस इशू को सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा, आ, सिग्नल एप्लीकेशन से इस इशू को सॉल्व करने के लिए, और सबसे नीचे चले जाना होगा सिस्टम में, डेट एंड टाइम पर जाना होगा और यहाँ पर यूज़ नेटवर्क प्रोवाइडेड पर आपको टिक करके लगा देना है। ठीक है, सबसे पहले आपको ये करना है। और अगर किसी किसी के फ़ोन में अलग तरीके से आता है टाइम जोन, तो टाइम जोन आपको दिखे तो टाइम जोन पर भी क्लिक करके लगा लीजिए। फिर उसके बाद आपको बैक ला देना है, बैक ला देना है और यहाँ पर नेटवर्क इंटरनेट पर जाना है, एक दफ़ा एरोप्लेन मोड को लगा देना है और बंद कर देना है। ठीक है, फिर उसके बाद बैक लाइए, बैक लाइए और सीधा प्ले स्टोर में जाइए और प्ले स्टोर में आप सर्च करिए सिग्नल प्राइवेट मैसेंजर। ठीक है, तो इसको सर्च मार लीजिए। सर्च मारने के बाद डायरेक्टली आपको इस तरीके से दिखा देगा अपडेट। तो देखिए, अपडेट आप ज़रूर करिएगा, जिससे कि अगर आ, कुछ सर्वर वगैरह डाउन चल रहे हों तो वो डाउनफॉल ख़त्म होकर अपडेट होकर सही हो जाए। ठीक है, तो आपको सबसे पहले यही करना है। उसके बाद आपको यहाँ से भी बैक ला देना है, बैक ला देना है, बैक ला देना है, यहाँ से बैक लाना है और फिर सेटिंग्स में जाना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस में जाना है, सी आर ऐप्स को खोल लेना है और यहाँ पर सिग्नल को फाइंड कर लेना है। तो मैं सिग्नल को फाइंड कर लेता हूँ, ये रही, इसको खोल लेना है। खोलने के बाद फोर्स स्टॉप यहाँ पर मार देना है इसको, और मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पर जाना है, बैकग्राउंड में डेटा को स्टार्ट कर देना है, अनरिस्ट्रिक्ट डेटा को बंद ही रहने देना है इस तरीके से। और अलग तरीके से आपको वाईफाई और मोबाइल डेटा मिलते हैं अलग-अलग, मेरे में दोनों में एक ही हैं लेकिन अलग-अलग आपको मिलते हैं, तो उनको बंद ही रहने दीजिएगा। जिस जैस जब भी आप बंद रहने देंगे तो फिर उसके बाद अपने फ़ोन को बंद करके खोलिएगा, फिर आपको जो ये इशू आ रहा होगा मैसेज डिलीवरी का, डिलीवर्ड का, वो नहीं आएगा। ठीक है, तो बस दो चार मिनट का वेट भी कर लीजिएगा क्योंकि सर्वर भी डाउन होते रहते हैं। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।